भारतिय जनता पार्टी ने 2019 में अपने घोशना पत्र में कहा है कि हम CA लेकर आएंगे अब विपक्स तुरुष्टी करण की राधनीती करकर एपीस्मेंट की पोलिटिक्स करकर वाट बेंक को कॉंसल्डेट करना चाहता है रूल व्यवस्ता करता है जो करने में पहले कोविड के कारण और बाकी सारे फोलिटिकल इस्यूस के करन लेठ हुआ मगर कब से नागरिक्ता मिलेगी तो 2014 के पहले से वह थमरूल वहीं का वहीं है आज क्या फरक पड़ गाया बताईए वीपक्स को और कोई काम नहीं उन्होंने तो सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक को भी बताया कि आपका पॉलिटिकल फाइदा है तो क्या हम टेरिजम पर कर्दम नहीं उठाए कि इस देश के अलसंप माइनोरिटी या तो किसी और व्यक्ति को डढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि CAA में किसी की नागरिक्ता लेने का प्रावधानी है तो अगर आप पार्स पिर तो हर देश से आवे अस्ता से जो आना चाहिए इसके लिए भारत के दरवाजे खोड़ लोगा CAA के लिए अभी लाने की क्या जरूरत थी सारे जो विपक्ष के नेता है सब कह रहे हैं कि ये ठीक चुनाव के पहले नोटिफिकेशन लेके आए हैं पहले बात तो CAA की जरूरत क्या थी और इसकी नोटिफिकेशन चुनाव के दो या तीन मेहने पहले देखे मैं पहले टा निती कर रहे हैं इसलिए टाइमिंग का महतो नहीं है भारतिय जनता पार्टी ने 2019 में अपने घोशना पत्र में कहा है कि हम CAA लेकर आएंगे और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांगलादेश के जो सरनार्थी है उनको नागरिकता देंगे तो भारतिय जनता पार्टी का एजन्डा बहुत सपस्ट है और वो एजन्डे के आधार पर हमें बहुमत मिला है 2019 में ही ये बिल संसत के दोनों सदनों ने पार कर दिया उसके बाद कोविड के कारण थुड़ा लेट हुआ अब टाइमिंग का क्या महतो है सरकार ने अपनी विल चुने जाने से पहले अ कानून को माननेता मिल गई है रूल्स फॉर्मालिटी है अब टाइमिंग का या पॉलिटिकल गेन या लॉस का सवाल नहीं है अब विपक्स तुरुष्टी करन की राधनीती करकर एपीस्मेंट की पॉलिटिक्स करकर वाट बैंक को कॉंसल्डेट करना चाहता है मैं उनको व है और चार साल में मैं कम से कम 41 बार बोला हूँ कि होगा चुनाओ के पहले होगा अब क्या मतलब है टाइमिंग का सवाल करने का इतने साल तो हुआ नहीं ना 2019 के बाद अब हुआ है समिता जी मुझे एक बात बताइए will of legislature will of government bill से प्रगट होता है या rules से प्रगट होता है obviously bill से rules व्यवस्ता करता है जो करने में पहले कोवीड के कारण और बाकी सारे political issues के कारण लेठ हुआ मगर कब से नागरिकता मिलेगी तो 2014 के पहले से वो थमरूल वहीं का वहीं है आज क्या फरक पड़ गया है बताईए वो भारतिय जनता पार्टी को के लिए ये पोलिटिकल घेन का बुद्दा नहीं है भारतिय जनता पार्टी के लिए हमारे नेता नरेंदर मोदी जी के लिए अफगानिस्तान पाकिस्तान और बंगलादेश से आये हुए करोडो सरनार्थियों को उनका अधिकार देने का मुद्दा है उनकी वेदना से मुक्ति दिलाने का मुद्दा है और उनकी तीन पीडी को नियाए दिने का मुद्दा है जो कॉंग्रेस पार्टी ने कभी नहीं दिया आप कह रहे हैं करोडों लोग यहां आएंगे लेकिन यह पॉलिटिकल नहीं है मतलब आपको कोई पॉलिटिकल फाइदा नहीं होगा लेकिन जो विपक्ष है वो कहती है कि आप एक नया वोट बैं अपने लिए देखें विपक्ष को और कोई काम नहीं है उन्होंने तो सर्जीकल श्ट्राइक और एस्ट्राइक को भी बताया कि आपका पॉलिटिकल फाइदा है तो क्या हम टेरिजम पर करदम न उठाए इन्होंने 370 को भी बताया कि आपके पॉलिटिकल फाइदे के प्रेंद्र मोदी ने कहा है वो पत्थर की लकिल है मोदी की हर गैरेंटी पुरी होनी है 2019 में आपने ANI को इंटर्व्यू में कहा था कि जो हिंसा हुई थी उस वक्त CA के कारण जो हिंसा हुई थी उस वक्त आपने कहा था एक disinformation campaign है और वो आप दूर नहीं कर पाए उस disinformation को misinformation, disinformation जो भी इस बार क्या party जो है या सरकार जो है उसको अलग कर पाई है सुमिता जी दर्मियान में मैंने कहा 41 टाइम, 41 बार अलग-अलग मंचों से इसके बारे में मैंने detail बात करी है कि इस देश के अलसंख्यप, minorities या तो किसी और व्यक्ति को डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि CAA में किसी की नागरिक्ता लेने का प्रावधानी ही नहीं है CAA सिर्फ और सिर्फ तिन देश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांगलादेश से हिंदू, सीख, बाउध, क्रिश्चन और पार्सी जैन और पार्सी सरनार्थ ही आये है इनको उनका अधिकार देने का कानून है, नागरिक्ता देने का कानून है जिससे इनके जीवन की वेदनाओं को हम कम कर पाए मैं बाकी रिलिजिन्स के बारे में बाद में आती हूँ, पहले मुसल्मान समुदाय के बारे में बात करते हैं क्योंकि चाहे उवेसी साब हों, चाहे ममता बैनर जीओं साब और फिर बहुत से विदेशी मीडिया जो है वो भी कहरी है, it's an anti-muslim law विकोज आप मुसल्मानों को नहीं शामिल कर रहे हैं, तो वो क्राइटीरिया ही है कि मुसल्मान नहीं होने चाहिए ऐसा नहीं है, आप इस law को isolation में नहीं दे सकती, इस देश का एकितियास है 15 अगस्त 1947 को इस देश का विभाजन हो गया देश तीन हिस्सों में बढ़ गया वो background है भारतिय जन्संग, भारतिय जन्ता पार्टी हमेशा विभाजन का विरोध किया हम कभी सहमत नहीं थे इस देश का विभाजन धर्म के आधार पर होना ही नहीं चाहिए था मगर उस वक्किया गया जब धर्म के आधार पर आप विभाजन करते हो और वहाँ जो अलपसंक्यक है उस उन लोगों पर धेर सारे अत्याचार हो धर्म परिवर्तन कराये जाए इनकी महिलाओं को अपमानित किया जाए वो मा बहन बेटी के लिए वो सरण में आये भारत की तो क्या उसको यहां नागरिक्ता का अधिकार नहीं है और स्वयम कॉंग्रेस के नेताओं ने आजादी के बग सैंकडो भाचनों में कहा है कि अभी मारकाट चल रही है अभी जहाँ है वहां रहे जाए बाद में जब कभी भी भारत में आएंगे आपका स्वागत है परन्तु बाद में इलेक्ट्रोल पोलिटिक्स चालू ही वोट्में की रादनेती चालू ही एपीस्मेंट के कारण वो वादा कॉंग्रेस पाटी ने कभी पूरा नहीं किया जो आद नरेंद्र मोधी पूरा कर रहे है जो बाकी समुदा बाकी जो रिलिजन्स है चाहे हिंदूज है जैन है बुद्ध है सिख है उन सब को तो मैं मानती हूँ ठीक है अगर आप पार्सी और इसायों को ला सकते हैं तो मुसल्मानों को क्यों नहीं दिखे मुस्लिम आबादी के लिये ही वो हिस्सा भारत का भाग नहीं है वो वुम्रे इसलिए दे दी गई थी फिर तो हर देश से ऑवियासता से जो आना चाहिए इसके लिए भारत के दर्वाजे खोड़ लो भारत कहां बतता है अखंड भारत के जो लोग हिस्सा थे और जिन पर धार्मिक प्रताडना हुई है उसको सरण देना मैं मानता हूं हमारी नईतिक जिम्मदारी है और हमारी constitutional responsibility और समिता जी आप आकड़ी की गहराई में जाईए जब विभाजन हुआ तब पाकिस्तान में 23 प्रतिसत हिंदू थे हिंदू और सीख थे तीन पॉइंट 7 प्रतिसत बच गए कहां गए सारे इतने सारे तो यहां आए नहीं धर्म परवर्तन हुआ अपमानित किया गया दोय आएंगे लोग क्या देश इसका विचार नहीं करेगा देश की पार्लामेंट इसका विचार नहीं करना चाहिए इसमें एमदी मैं बांगलादेश की बात करता हूं जी उन्नी सो इक्यावन में हिंदू का प्रतिसत 22 प्रतिसत है मैं इक्यावन की बात कर रहा हूं बांगला 11 की जनगर्णा में वो 10 प्रतिसत रह गया कहां गए हो लोग अफगानिस्तान उन्नी सो ब्यानवे के पूर्व मैं ब्यानवे के आंकड़े मेरी प्रासुप्ड लगबग लगबग दो लाक सीख और हिंदू थे और आज करीब करीब 500 बच गई क्या ही इन लोगों को अपनी बिलिप से जिने का अधिकार नहीं है वो जब भारत एक था तब हमारे ही थे हमारी भाई है हमारी इह ही बैन है हमारी ही माता है अगर यही तीओरी को आप अपना लो तो पार्टिसन के बाद इतने सारे सरणनार्थियों को क्यू लिया? उसका भी तर्क नहीं है फिर तो तो वो ही मैं पूछूँगी कि आपने कहा कि धर्म के आधार पर दूसरा मुल्क बनाबर वहाँ पर शिया और एहमदी बलोच ये भी तो प्रताड़ित हैं वहाँ पर दिखे वो प्रताड़ना आकड़ों के अधार पर इतनी सिद्ध नहीं की जाती और पूरी दुनिया में ये सारा ब्लोक मुस्लिम ब्लोक माना जाता है आप मेरी बात समझ कर चलिए और सिया एहमद या वो तो छोड़िये मुसलमान को भी अधिकार है आप्लिकेशन करने का हमारे समझान ने रास्ता खोब आ है वो एप्लिकेशन करकर रेफ्यूजी के तौर पर ना ना रेफ्यूजी के तौर पर नहीं, नागरिक्ता लेने के लिए एपलाई कर सकते हैं, भारत सरकार इनकी भारत की सुरक्सा और भारत की बाकी सारी चीजों को देखते हूं, उसका नेनाई करेगी, रास्ता किसी के लिए बन नहीं है, ये स्पे पॉर्टल भी खोल दिया है, उसमें वो सारे डीटेल्स करेंगे, वो पॉर्टल सुरक्षित है और अगर किसी के पास दस्तावेज नहीं है, तो क्या अब वो ना नागरिक है, ना माइगरेंट है, ना रेफ्यूजी है, क्या बन जाते हैं? देखे, मैं आपको बताता हूँ, जिनके पास दस्तावेज नहीं है, इसका रास्ता हम बाद में ढूंडेंगे, परन्तु जिनके पास दस्तावेज है, वो मेरे एक रफ अंदाज से 85% से ज्यादा है, और कितनी देर लगेगी, क्योंकि उन्हें एक ओथ भी लेना पड़ेगा हमने कोई समय मरियादा नहीं रखी, आराम से सब लोग एपलिकेशन करें, मैं सब को अपिल करता हूँ, आप आराम से करिये, एपलिकेशन देश की सभी भासाओं में है, आपकी भासा में आप डाउनलोड कर सकते हो, एपलिकेशन कर सकते हो, और आपकी समय की अनुकुलता स भारत सरकार आपको इंटर्वी के लिए बुलाएगी और डॉक्यूमेंट की ओडिट के लिए बुलाएगी और वो फेस टू-फेस इंटर्व्यू होगा या फेस टू-फेस होगा और अगर वो सेकंड जेनरेशन रेफ्यूजी जे मतलब अगर उनके बच्चे हो गए हिंदु 15 अगस्ट 1947 से लेकर 31 डिसमबर 2014 तक जो भी आये हैं वो और उनके बच्चों का भारत में स्वागत है